साथियो नमस्कार मैं महेश चंदर कोशिक अपने यूटूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ साथियो आपको ABCD से लेकर के PhD तक सेर बजार सिखाने के लिए मैंने महेश कोशिक की पाट साला नाम से वीडियोज की ये सरंकला प्रार्म की है और इस वीडियो की संकला में ये बर्च्वल कक्षा 2 का वीडियो है इससे पहले मेरे चैनल पर 4 वीडियो संकला के आ चुके है इससे पहले मेश कोशिकी पाट साला का नर्सरी का वीडियो मेरे चैनल पर आ चुका है LKG का वीडियो मेरे चैनल पे आ चुका है UKG का वीडियो मेरे चैनल पे आ चुका है और Class 1 का वीडियो मेरे चैनल पे आ चुका है तो यदि अभी तक आपने पिछले चारों वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को यहीं से पाउज कीजिए इस वीडियो की description में जाएए और वहाँ पर आपको playlist का link मिल जाएगा मेश को सिकी पार्ट साला की पूरी playlist का link मिल जाएगा उसमें जाके पहले आप इसके nursery के, LKG के, UKG के, Class 1 के वीडियो देखकर आईए फिर अब दिया आप इस Class 2 का वीडियो देखेंगे तो आपको जादा अची तरह से समझ में आएगा साथ यो पिछले वीडियो में मैंने आपको MBCOP स्पारक नाबक रिट का example दिया था मैंने MBCOP स्पारक रिट की एक Excel sheet आपको download करके उसका पूरा data दिखाया था कि कैसे मेरी message ने अपने खाते में MBCOP स्पारक में पिछले डेड़ दो सालों में लगबग 18 मीनों में SIP की थी तब उसका क्या प्रिणाम रहा था यह मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था फिर भी थोड़ा सा आपको वापस याद दिला रहा हूँ पिछले क्लास की कि डार्वस बॉक स्पारी में लास्ट वीक के हाई पे GTT order बरते हैं Good till trigger order और क्लास वन में GTT order कैसे बरते हैं यह भी मैंने आपको सिखाया है तो पिछले वीक का हाई यदि आता है तो यह order trigger होता है आपके पास में share आता है तो इसमें followers का person था कि पिछले वीक के हाई पे क्यों पिछले वीक के लो पे क्यों नी आद्मी जो नहीं होता है वो तो इस दा बड़े होता है तो पे सिश्टर in our Gotti में अब कंळते हैं तो अपको आपको समझ मेंने आएगा मैं इसका प्राटीकल माग पिछले वीडियूम दो आपको एक्सेश सीट दिखाई थी वो पूरी सीट मेंने complete कर लिये वो पूरा practical बाग आपको जाके दिखाता हूँ कि पिछले 18-19 मीनों में यदि दारवक्स बोक्स थोरी से पिछले अफते के हाई पे GTD ओडर लगाए होते तो क्या होता और लो पे GTD ओडर क्यों नहीं लगाने चाहिए ये दगबग 10 मिन्ट का आगे का practical बाग है बहुत ध्यान से दिर थाम के सुनेगा क्यों इसके अंदर आपको कुछ जटका भी लगेगा आपको कुछ थोड़ा सा जटका भी लगेगा आप देखेंगे कि इसके अंदर इस वीदी में क्या मिस्टेक रहेगी कि ऐसा क्यों वह वह आपको अभी आगे आप देखिए बड़ा दिर थाम के देखिए ध्यान से तभी आपको समझ में आएगा और जिनको फॉन के छोटे स्कीन पे सीट को पढ़ने में दिक्कत होती है वह एक तो HD quality में करके वीडियो को देखो या उस वीशीट को डाउनलोड करके अपने लैप्टॉप कम्प्यूटर में खौल लो उसके बाद वीडियो को देखो लेकिन इसको आगे के 10 मिंट के बाग को बहुत ध्यान से देखना तब ही आपको आगेगा बाग अची तरह समझ में आएगा पिछले वीडियो में मैंने आपसे ये सीट शेयर की थी इसमें मेरे पतनी के खाते से मैंने आपको दिखाया था कि मेरी पतनी सीमा की रसोई ने कैसे 17 जनवरी 2022 से एमबेस से ओपीस पारक में एक अजार रुपे मीने की साइपी बरार्म की थी अब शेयर पॉइंट्स में आता नहीं इसलिए एक अजार से ये कम में खरीता है ये साइपी सिस्टम से चरते हो तो 724 में खरीदा अपर 726 में खरीदा और फिर साइपी इस परकार से की थी हमने की हर मीने 20 रुपे बढ़ाने पहले मीने 1000 की की दूसरे मीने 1020 की तीसरे मीने 1040 की पिर 1060 की तो यहां जाके ये 1000 रुपे से उपर भी जाने लगे तो इस S.I.P. का मैंने पिछले मीने तक आपको दिखा दिया था कि पूरे लगबग जो है डेड़ साल की S.I.P. थी 19 फरवरी 2024 तक ये अब करते तो अभी इसका करंट मार्केट प्राइस क्या चल रहा है 375 रुपे 23 पैसे में से उपिस पारक का करंट मार्केट प्राइस चल रहा है और 78 शेर इकठे होगे आज 3038 रुपे 36 पैसे का लाब होता है मैंने आपको साथ में ये दूसरी सीट में जो डिस्टिब्यूशन द्यूरिंग S.I.P. दिखा था यहां ये दिखाया था कि ये रिट इन्विड्स होते हैं हर तीन-तीन मीने में डिस्टिब्यूशन एमाउंट देते हैं तो भी इसको 10 रुपे का डिस्टिब्यूशन मिला और 12 फर्वी 24 पैसे को पिछेतर सेर थे तो इसको 390 रुपे का डिस्टिब्यूशन मिला ये सब बात है ना कि पिछली सीट में हो चुकी पिछली क्लास में आप पढ़ चुके हैं मैं एक बार फिर से आपको रिपीट कर रहा हूँ कि अभी तक टोटर प्रोफिट इसको 4,689 रुपे 27 पैसे का होता है डिस्टिब्यूशन मिला के लेकिन इसको तो शेर बेचने नहीं है ट्रेड करने नहीं है एसाइपी कंटिन्यू जारी है एसाइपी का ये फायदा है कि प्रोपर्टी का दाम की तरह इसका दाम बढ़ता रहेगा जब जूरत होगी पैसे की तबी बेचेंगे और डिस्टिब्यूशन ये किराए की तरह इंकम इसको प्राप्त होती रहेगी लेकिन नए लोगों के लिए मैंने आपको का था कि डार्वर्ल बोक्स छोरी से इसमें ट्रेडिंग करनी है तो अब ये सीट आ गी नए लोगों के लिए कि S.I.P की अबने डार्वर्ल बोक्स ओरी से ट्रेडिंग की होती तो क्या हो था इस बात को समझने के लिए मैं आते हैं तो उसमें मैंने आपको का था कि किसी रेट इन्मिट में दिया आप 30,000 उपे लगाना चाहते हैं तो 10 समान बागुम बाटिए 3000 उपे एक बार में लगाईए और पिछले सब्ता का तो इस बाइए प्राइस है देखो यहां GTT अधे एकसर में किया हुआ है इस सीट को जान से समझी आप इस सीट का लिंक इस वीडियो की डेस्क्रिप्शन में बिजाएगा यदि आपको स्कीन पे कम दिखाई दे रहा है समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो की डेस्क्रिप्शन से सीट को डाउनलोड करके आराम से शैंती से वीडियो साथ साथ चला की भी समझ सकते हैं कि ये तीन जन्वरी से लेके साथ जन्वरी सोंबार से शुकरवार तक की कहानी है सन्वर रिवा को जब छुटी है तब आप देखेंगे पिछले अफ़ते का ये प्राइस ये तीन सो पिश्पन रुपै पचास पैसे रहा था ये जीटीटीम फार्मूला ये दिया मैक्सिमम किसका है सी टू से सी सिक्स तक का मैक्सिमम प्राइस है ये तीन सो पिश्पन रुपै पचास पैसे इस पर हम जीटीटी ओडर लगा के छोड़ेंगे जीटीटी ओडर का मतलब है गुड टील ट्रीगर ओडर ये पिछले वीडियो में सिखाया भी है कि कैसे लगाते हैं ये लगा के छोड़ेंगे ये प्राइस से आएगा तो हमारे से लिए जाएंगे तो यहां देखिए प्राइस आ गया तीन सो पिश्पन रुपै पचास पैसे का प्राइस ट्रीगर हो गया है और उपिश्पन आप देखो जटका यह लगेगा है इसमें चलो तो बाराजार का निवेश वा तिन तिन अजार करके चार बार निवेश वा और 6% का प्रोफिट आर्गेट आगे आपने 760 रुपे ब्याइश पैसे प्रोफिट बुक कर लिया तो बढ़ते में तैसे कोई दिकत नहीं लेकिन जब गटेगा तब आपको जटका लगेगा कि य यही सिस्टम इदि घटे में शुरू रखते हैं तब क्या होता है तब आपके यहां जाके आपने फिर से एक बार आपका जीटीट टीकर वादे को यहां तो आपने यह खाली को पड़ी जगे तीन सो पिचान में का जीटीटी लगाया पूरे अफते तीन सो पिचान में सु फ number force क्यों नहीं सो पिछले के लोब अनकिंवेच को करे अब तो मार्केट बढ़ता है कि पीछले णे यह एतना फृघकर लघक्यों चान ऑध स्वार करें कि आफ की आपका पैसा to theris का करें जाता है उसके बाद आपका पैसा खतो को जाता है यह बनाता है कि Echo आई यह प्राइब यह तो आएए प्राइस तो आए यह तो कम करके पिछान में कर दिया फिर यह पिछले अफ़ते हैं तब तो हमें क्या होता है कम होने के बास जैसे बढ़ता है वैसी से अमारे को मिल जाता है लेकिन यह घटे में लगाते हैं लोगों का सपर से लेटा कि पिछले अफ़ते का जो लोवेस्ट प्राइसे मालों यह यह पूरे अफ़ते का था इसका लोवेस्ट यह आपका 345 पैसे हो गया इस पर खरीजना था लोग इस होते हैं तो बहुत यह तो पहले दिन ही टीगर हो अब देखना आप भी आगे आपको और समझ माएगी बात यह अभी और समझ माजएगी तो इस शीट को जब आप ऐसे आगे देखेंगे अगली बार जब हमने इसको ऐसे किया तो यह यहां पर जाकर के प्रोफिट बुक हुआ यहां पर मैंने यागे वाली पंक्ति में है देगी यहां पर प्रोफिट बुक भी हो गया राट सेर नहीं भी खरीदे तो यहां पर इसका प्राइस के आगया तो सेर का 406 रुपय का ही बना लिया अब समझ यहां से चालू हो गई यहां से सेर के अवा गिरना स्टार्ट हो गया और इसने 294 रुपय तक का लो बनाया हमने तो एक सेर के लिए जो 30,000 रुपर लेकी चलें और यहां भी देखा आप क्या होगा कि गिरते में भी यहां भी बार-बार ट्रीगर होता रहा दो अफ्ते तो ट्रीगर नहीं हो लेकिन तीस अफ्ते थोड़ा सा उपर बड़ा फिर ट्रीगर हो गया तो अब आपका नि निवेस हो गया और प्रोफिट हमारा जो 6% प्रोफिट का क्या टार्गेट है 406 रुपय का तो भी आने का नाम निशानी नहीं तीन चौतर पे चल रहा है फिर यह 15,000 का निवेस हो गया यहां पर प्रोफिट टार्गेट के 402 रुपय का तो ऐसे यदि बढ़ते में भी खर बढ़ते में और गटता रहता है बढ़ते में बढ़ने दियत फायदा हुआ कि बीच के याड़ सब्सक्राइब ने देखा प्राइस आया इनी और नहीं आने का बढ़ते हैं फायदा यह होता है कि जब यह आप यहां देखो यह कि 370 रुपय पैसे पर ने नो शेर लिये थ हमने फिर कम करके 360 रुपय कर दिया यह पूरे सब्सक्राइब पर यह पूरे सब्सक्राइब निया तो कम करके 356 353 इसके पीछे पीछे चलने हैं जैसे ऐसे प्राइस गिर रहा है वैसे वैसे हम इसको कम करते जा रहे हैं तो यदि यह पिछले अपते के लोग पे बरा होता तो हर वीक यह ट्रीगर हुआ होता इससे पुंजी खतम बढ़ी समझ्या होती है और यहां देखो ना बढ़ते में भ अब यहां जाके मुझे कमेंट करें पूछते कि मैसर आपने का था पैसों को दस रिसम बाटो मैंने दस रिसम बाटके लगाया मेरे पूरे कितनी सजार उपए चले गए आपकी यह वीदी बक्वास है अब क्या करूं तो मैंने कहा था आपको भी जटका लगेगा कि आप कोगे कि आपने तो खुदी तो कहा था कि दस बागों बाटना पैसा जारा कैसे जा रहा है तो इसमें आप एक बेसिक सिस्टम बूल गए आज अब आच्छन को जाकर या करेंग कि त flamingo बाटना पैसेटों पाज़ाया मैंने कैसाइस कैसे दिस्ट्रीबुसन मिला इसके अंदर लेकिन इसको लगबग यहां से एक साल और पांचे मिने ओड़ करना पड़ता इतना पैसेंस उसके अंदर नहीं रहता और बार-बार मुझे साल बर के अंदर वो कितनी गाड़िया निकाल चुका हो था जैसे हमारे प्रोफेसर साहब है मेरे कहने से उन्हों ने हिंदूस्तान जिंक का शेर लिया था तो वो कोई 10-15 रुपे टूटिया तो अभी तक मुझे ठाइस पॉन वो लगा चुके हैं कि यह बिंदूस्तान जिंक का क्या होगा तो इस तरह से यह प्रोफेसर आपके पास तो फॉन नंबर है इसलिए मैं दूसरे फॉलोवर्स को फॉन नंबर द 34,000 का निवेस हो गया कोई कहेंगे कि यह गलती हुई का यह पे खरीदा लोग पे खरीदा था तो यह बात में पहले बता चुका हूँ लोग पे खरीदा तो यह बढ़ के आपके पास पैसे कम नहीं पड़े आप पैसा आप लगाए जा रहे आपको विश्वास है आपको अ सिस्टम तो बता देंगे क्या गलती हुई लेकिन यह देखें आपको कि कि इतने दिन इसके अंदर लगे प्राइस को आते आते तो 12 बागों को आमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ा काम 10 बाग लेके चले थे और कहां इसमें 42 पार्ट्स का इन्वेस्टमेंट होगा 11 सितं इसमें निखना पड़ता क्योंकि आप लगाता इस बीदिम से आप बढ़ते हैं लेकिन यह भी बार बार बढ़ के फिल गिरता है क्यों कि बीच में जो डिस्टीविशन में मांट देता है सेर में अशानी होता लेकिन इसा आम सब्रूप हो जाता है कि यो डिस्टीविशन के पास में बढ़ जाता है तो मारा जीटीविशन होने के बाद बुग गिर जाता है तो इस तरह से यह गिरते गिरते ही चलता चलता मैं आपको जाना टाइम नहीं दोंगा 11-12 मिंट तो इस स्कीन रिकोर्डिंग में होगे आपके दोगे की दिमाग काते हैं बोट टाइम ब सब्सक्राइब हो गया अब इसका एवरेज प्राइस है 329 रुपए 33 पैसे और टार्गेट प्राइस रुपए यहां जाके 302 रुपए 85 पैसे का टार्गेट 11 जनवरी चोईस को मिला होता प्रोफिट बूक हो गया होता आपका 7,726 रुपए ठारा पैसे गाचे परसेंट बागों में एक साल प्रोफिट बूक हो गया जो भी 22 बाग आपने लगाए थे 22 के 22 बागों में 6 परसेंट प्रोफिट बूक एक साथ हो गया यानि मैंने एक स्टेप बाणी बीदी बताई है आगे आपको बताऊंगा 2,20 रुपए बनाने की बीदी 6-6 परसेंट आपको निवेस करना पड़ेगा 10 से जादा बाग नी लगाने पड़ेंगे 22 बाग तो इस समझाने के लिए आपको बताए और फिर माल लो इस वीदी को और कंटीनू चलने देते तो इसके बाद यही पैसा फिर से रोटेट होना शुरू हो जाता फिर यहां पर जाकर करके पर फिर गिर गया तब इसलिए ऐसा हुआ था और डिस्टीबिशन को भी किनते हैं यह सारे प्रोफिट जोड़ते हैं इसके अंदर कि मैक्सिमम अमाउंट अमारी एक लाग थाई रुपे रही यह अधिकता में माउंट है एक साथ नहीं रही यह भी क्या है एक साथ में नह तो भी आपको सोड़ा जाद 206 रुपे 47 परेसे का प्रोफिट हुआ लेकिन यह ब्यारी सबात क्यों हो गए इसको कम कैसे किया जा सकता है वह मैं आपको आगे अभी बोर्ड पे समझाता हूँ तो साथ यह आपने देखा होगा कि इस एकसेल सीट को बनाने में कितनी मैनत लगी होगी इस एकसेल सीट को मैंने जब त्यार किया है डाटा डाउनलोड किया है इसको मैं कितनी मैनत लगी होगी आगे और भी देखेंगे आप अभी इसके अंदर आगे अम बीच फिलिटर ल एक सेर बजार की फ्री एजूकेशन की करांती लाणा मेरा जीवन का दे है, मेरे जीवन का उदेश्य है, इसलिए मैंने आपको इसमें पैसे नहीं लिये, लेकिन मेरी फीस एक ही है कि आप वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखें, बगैर स्किप के देखें, और बहुत ही साथ चला के आईए, तो आपको पूरा भाग अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, अब बात करते हैं, यहां ऐसी क्या गलती हुई कि हमने अमारी कैपिटल को 10 बागों बाटा था, कि 10 बागों के अंदर अंदर आपका 6% का टार्गेट आ जाना चीए था, मैं तो आपको प्यारे साथियों देखिए, जब आप सड़क पर गाड़ी चलाते हैं, तो सड़क पर आपको दो परकार के सिग्नल दिखते हैं, एक ग्रीन लाइट का सिग्नल दिखता है, जो मैंने बोन के इंदी में लिखा है, लेकिन जो मेरे साउथ इंडिन फॉलोवर्स है, जो इंग इंग्लिस के अंदर कैप्शन ओन कर सकते हैं, वीडियो में मैंने आपको पता ही है, आटी पीसल इंटेलिजन्स के माध्यम से, इंग्लिस, मराथी, गुजराती, पंजाबी, पिसली बार कमेंट आया था, इसे पंजाबी में भी कैप्शन डालिए, उडिया, तमीर, तेलग सबी बासाओं के अंदर मैंने इसके अंदर कैप्शन डाल लखे हैं, और कुछ लोगों के ऐसा है कि कैप्शन ओन होते हैं, तो बोल्ड पे वो कैप्शन लिखा हो आता है, बोल्ड के लिखा हो दिखाई नहीं देता, तो यदि उनको इंदी में देखना है, तो आप आपल के तोर पर समझा रहा हूं आपको और रोड पे रेड लाइट का सिगनल बिलता है तो आप गाड़ी नहीं चला सकते हैं इसी तरह से हमारे जो शेर होते हैं वो दो परकार के जोन में ट्रेड करते हैं एक तो ग्रीन लाइट जोन होता है सेरों के ट्रेडिंग करने का तो मार्केट इतना आई पे चला गया सब और टाइम आई पे चल रहा है कौन सा सेर खरीदें मैं कहता हूं मैं इसको सीखना ही पड़ेगा तब ही आप सेर बजार से रेगुलर पैसा कबा सकते हैं तब ही मैंने पूरे बार्त में करांती लाने के लिए फ्री वीडियो की में विश्वास रखना कि मैं जो पड़ा रहा हूं मैं आपसे दोखे बाजी नहीं करना क्यों मुझे कोई पैसे का लालच नहीं है मैं कोई 15,000 रुपे लेकर इस को उड़े मी या कोर्स एरा पर नहीं बेच रहा आपको मेरे पर विश्वास रखना है और आपको अपना समय खराब करके इस वीडियो को देखना है तो ग्रीन लाइट जोन में आप गाड़ी चला सकते हैं रेड लाइट जोन में आप गाड़ी चला सकते हैं ऐसी शेरों में दो जोन होते हैं ग्रीन लाइट जोन जो आपको मैं पताऊंगा कैसे आपको पकड़ना है उसमें आप शेर उपार्ट गए वो जोन अभी पकड़ना सिखाऊंगा और रेड लाइट जोन में आने के बाद सड़क पे तो यह होता है आप गाड़ी बिल्कुल नहीं चला सकते हमारे सिस्टम भी होता है कि यदि आप एक बार उसमें सिप प्राइब कर चुके हैं या डार्वस बोक्स ट्योली प्राइब कर चुके हैं और उसके बाद रेड लाइट जोन में आ गया तो प्रोफिट बुक होने तक आप अपनी विद्धी को कंटिन्यू रख सकते हैं प्रोफिट बुक हो जाए तो आपको दूसरा से लेना उसके बदले में जो गरीन लाइंट जौन में हैं अब आपको जादा बॉर्ट निकरूंगा जहर का कीसे निगामे रखते हैं कि अ कि पिछली क्लास में चीर्ष कपी ऑ लिए पर बनाता है इसमें हम लिए dobrglass reports की च्रफिंट की mm नщее ब्ली भीजितर सुरा लिखिए इसकी bottom out अंटिंग filter bottom out अंटिंग filter इसका मैंने नाम दिया हुआ है जो मेरे पुराणे follower से वो जानते भी है bottom out अंटिंग filter का मैंने अनेक विद्यों में पहले भी यूज किया है लेकि अब यह पार्ट सल्दा ऐसे प्राइम की थी कि आपको अब भी सीडी से सिखाना है तो सुलू से चलते चलते जहां जिस विदी का जिकर आएगा वाउस विदी को म्यूज करेंगे तो भी ओएज filter is equal to bottom out अंटिंग filter फिर फिर लिखिए कि नंबर एक पहला बिंदू लगा के लिखिए बीओ उसके अंदर आपको लखना है ब्राबर करके कि इसके अंदर नया निवेश कर सकते हैं इसके अंडर किसी सेर में डारवक्स box method से trade करना प्रावर्म कर सकते हैं या मेरी मेरी का मदा आप दिखो कि महेश कोशी की किसी भी वीजी से newest करना प्रावर्म कर सकते हैं परन्तु पहले आपको ब्यूएज filter का green light zone देखना पड़ेगा आपको देखना पड़ेगा कि वो share ब्यूएज filter के green light zone में है या नहीं है अब आप कहेंगे कि पहलिया मत बुजाओ पहले बताओ कि कैसे देखते हैं यह बता रहे हैं अभी आपको बहुत आसान है ब्यूएज filter का green light zone देखना आपको मैं भी सिखा रहा हूं आगे बहुत आसान है आप खाली note कर लो पहले कि ब्य trading investment प्रारम कर सकते हैं नंबर दो में लिखना है ब्यूएज filter का red light zone ब्यूएज filter का red light zone इसके अंदर क्या करना आपको नए निवेश को एवोईड करना है एवोईड new investment नया निवेश एवोईड करना इसके अंदर और यदि पहले से निवेश किया हुआ है पहले से कोई profit booking आपको जब तक 6% का profit booking का मैं target देता हूं 6% आपके लिए कम नहीं है आगे बताओंगा इसमें आगे पार सम जैसे आप जैसे आप आगे बढ़ोगे इसमें आपको बताओंगा कि कैसे आप 6% profit target book करके बहुत आसानी से दो लाग से 20 क्रोड रुपय कमा सकते हैं मेरे चैनल करके देख लो 6% से आप दो लाग से 20 क्रोड असानी से बढ़ा सकते हैं और कै तो आपने बढ़ाई है क्या तो आमने हमारी जिन्दगी में कितनी बार 6% से ज़्यादा profit book किया लेकिन यह दिरे-दिरे रिसर्च यह compounding बारी दिरे-दिर हुई है आगे जाके हुई है तो मैं पड़ो भाई मैं कौन से फीस मांग रहा हूँ लेकिन मैंने मेरा portfolio भी मेरे पुराणे वीडियो में कई बार आपको दिखाया है तो इसके अंदर आपको red light zone में को share आ जाता है तो यह नहीं कि उसी दिन आपने उसको बेच दिया loss book कर लिया profit book कर लिया उसको 6% profit book को आने तक continue रखना है उसके बाद क्या करना है उसकी जगे दूसरा कोई share select करना है जो green light zone में है अब ज्यादा पेलिया नहीं बजाओंगा मैं आपको सीधा सिखा देता हूँ कि कैसे आप बहुत ही आसानी से ब्यच फिल्टर के green light और red light zone की पैचान कर सकते हैं अब ब्यच फिल्टर का green light zone क्या होता है यह आप देखिए कि आज की डेट से यदि आप पिछे मुड़के देखते हैं आज की डेट से पिछे देखने पर पहले यदि year low की date आती है फिर year high की date आती है तो वो क्या है ब्यच फिल्टर का green light zone है यानि share year low से बढ़ते बढ़ते उपर आ रहा है आप एक ब्यच फिल्टर का green light zone है कि पीछे देखने पर पहले यदि year low की date आती है और फिर year high की date आती है तो वो वो फिल्टर का red light zone है यह दो परिबासा है आप लिख ले उसके बाद प्रेटील में समझा देता हूँ बहुत आसान है आप देखेंगे तो जब आप दोक्टर के बाद जाते है तो डोक्टर आपका जैसे एक्स रे देखता है वैसे एक्सरे की तरह देखना इसको बहुत आसान है मैं थूदा इसको अठा देता हूं पहले उपर की चीजों को ताकि आपको थोड़ा सा इसमें साप दिख सके तो आप इसके इनदर कंफ चीज रखी हैं बेसे ओपीस पारक को हम देखते हैं कि यह रेड लाइट जौन में है या ग्रिन लाइट जौन में आप खुछ बता देंगे तो इसका देखो यह राई की डेट इसकी क्या है 15 मार्च 2024 की है इसने यह राई बनाया एनसी की वेबसाइट पे में आगे आपको देखना भी सिखाऊंगा आप बिल्कुल टेंस अन्दा ने एनसी की वेबसाइट से ही लिखाया मैंने अधने लिए बहुत बहुत शुब काम नहीं देता हूं तो आज 24 मार्च 2024 है आज का प्राइस है 300 पिछे तर रुप है तो आज से पीछे की तरफ देखते हैं पीछे बुड़के हमें यर हाई यदी पहले दिखता है तो यह सेर क्या है रैड लाइट जोन में है यानि यह रही से गिरता गिरता आ रहा है 309 में से गिरते गिरते तीन सो पिजेतर पर आए ने की 284 से बढ़ते बढ़ते आए जब 6 दिसंबर से 15 मार 23 तक की बात थी तब यह सेर जो 244 से बढ़ते बढ़ते 399 में तक गया था वो इसका गिरिल लाइट जोन था तो इसलिए क्या होता है कोई भी सेर खरीजने से पहले आप एक गाना याद रखिए मैं गाना आपको गा के सुनाओंगा तो गाना में सीधा गाने की प्रिप तो दिखा नहीं सकता देखो जरा शेर है या है बरबादू दियोज फिल्टर देखो जरा अब आप दोल लेना कौन सा गाना या आपको याद आ गया होगा तो इस तरह से आपको पीछे मुड़के देखना है शेर करने पहले गाना गाना है अब एक्जामपल लेते हैं HDFC बैंक में आप देखिए इसका year-i 3 जुलाई 23 को बना था 3.7,50 पैसे का year-i बना था 3.0,23 को year low बना इसका 14.12 2049 को 1335 रुपे 55 पैसे का year low बना और आज का इसका प्राइस चर रहा है 14 wo Rs 95 पैसे 45 motives 1994 आज यानि ये 13,63 रुपे 55 पैसे का year low है 1759 पैसे यह रही है और आज का प्राइस है 1420 रुपए 25 पैसे अब आप देखो यह green light zone में है या red light zone में है तो अब आपकी आज IDFC bank के अंदर SIP करने की मतनी होती IDFC bank में आज आपकी डारोस box theory प्रार्म करने की मतनी होती लेकिन आप देखेंगे यदि आज 24 मार्च से पीछे की तरफ मुड़के देखते हैं तो पहले क्या आता है 14 फर्वरी दिखती है हमें मार्च के पीछे जाएगे तो फर्वरी पहले आएगी तो प्यानी year low हमें पहले दिखता है और यह राई उससे पीछे दिखता है तीन जुलाई 23 का यह राई अमें पीछे दिखता है तो इसका मतलब यह है कि अभी यह सेर green light zone में है और जब भी आज से निकल जाएगा red light zone में आएगा तब सारे पूचेंगे sir HDFC bank खरीद रूँ क्या तो पूझे आपके आश से निकलने के बाद भी यह गांभा कहता है वह भी यह गांभा कह एज़न के बाद देखाने तू ने मुड के बी पीछे कुछ देर तो मैं रूका था तो अब ज़्यादा गाने नहीं काऊंगा मैं कि वह आप कहदो कि यह गाने का किसी शेयर की यह राई की डेट कहां से देख सकते हैं यह लोग की डेट कहां से देख सकते हैं वो थोड़ा सा ट्रेक्टिकल में सिखा देता हूं 52 वीक के आई लोग की डेट देखने के लिए आपको अपने ब्राउजर में ऐसे nseindia.com खोल लेना है और फिर जैसे मान लीजिए आपको mba से ओपीस पारक का देखना है तो आप तीन अकसर उपर टाइप करेंगे तो निचे से mba से ओपीस पारक आप सेलेक्ट कर लीजिए औ तो अभी ये 305 पे टेट कर रहा है इसका मतलब ये 3099 में से गिरता गिरता है आज की डेट से पीछे मुड़ के देखते हैं तो आप आउन वीक आई ये 15 मार दो जातो इसका पहले दिखाई देता है और बाउन वीक लो की डेट उसके बाद में दिखाई देती है बाउन वी भी मैं किस में है देसे इंडिया गिरीड का देखते हैं इसी प्रकारके कre ora पुरा आगया खुल गया इसमें तो अभी इसका बर्जमान प्राइस 131 उर्पे चल रहा है 24 मार्च 2024 को पीछे बुढ़के देखते हैं तो 7 दिसंबर 2023 पहले दिखता है देखो हाई की डेट तो 4 मई 2022 है तो पहले कौन सी डेट आईगी पीछे बुढ़के देखेंगे तो पहले साथ दिसंबर 2023 पहले आगे लोग पहले आएगा 126 रुपे के लो से बढ़ते बढ़ते ही 131 प्याया है यानि इसने साथ दिसंबर को 126 रुपे का लोग बढ़ाया था उसके बाद आज मार्च चल रहा है अभी तक नया लोग नहीं बढ़ाया लेकिन यह हाई कब था च्यार मई 2022 को इसने 122 रुपे काई बढ़ाया था उससे गिरा फिर यह साथ दिसंबर तर के 126 के लोग पहले आया तो अब इसमें यह बीएस प्रिटर के नुसार इसमें उचिस समय है इसके अंदर अभी ग्रीन लाइट जोन चल रहा है ग्रीन लाइट जोन का वंदब हम जाते हैं तो HDFC बैंक आप देखो अभी 24 मार्च 24 चल रहा है पीछे देखेंगे तो आपको बाउन वीक लोग दिखेगा 14 फरवी 24 को तेरा सो त्रेसे रुपे 55 पैसे का इसने बाउन वीक लोग बनाया है 14 फरवी 24 को और बाउन वीक आई कप बनाया था इसने 3 जुलाई दो जाते हैं इसको बाउन वीक का हाई बनाया था तो इस तरह से आप एनने सी की वेबसाइट पर जा जा करके देख सकते हैं इसको गूगल सीट में एक साथ फिल्टर भी कर सकते हैं लेकिन वो गूगल सीट कैसे बनानी है क्या है कैसे एक साथ फिल्टर होता है वो सब तीस थो तो क्या परिनाम रहा होता वह मैं आपको Praktικό के उसी सीट को वापस लेकर के आपको दिखाता हूं वह स्की नई सीट अब्लैंग ट्रेडिंग बिएच फिल्टर का ध्यान रखा होता इसमें यदि हमने रेड लाइट जौन में ट्रेडिंग प्राइडम ने करके ग्रिन लाइट जौन में डारस बोक्स तेडिंग प्राइडम की होती तो इसमें MBC Office Park में कितने पार्ट्स हमारी मनी का निवेस हुआ होता पहले तो आपने देखा कि 12 बाग हमें निवेस करने पड़े है जब कि हमने एक सेर के लिए 10 पार्ट्स में मनी अलोट की थी तो वो जाके देख लीजिए अब आपको मेरे वीडियो की डेस्क्रिसन में एक ये रिट इनविट की इसमें आप देखिए मैंने इसको येलो कलर में क्यों कर रखा इसका रीजन यह है कि इसमें लास्ट में आई वाड़ा कोलम ले रखा है इसमें 3 जनवरी 2022 को आई प्राइस क्या 321 रुपय था वो इसकी डेट क्या थी ये 7 सितंबर 2021 को बना ये डेट मैंने मैंनुली निकाड़ी आप लोगों के लिए इसमें निकाल के इसे फीड की है कि ये 7 सितंबर 2021 को बाउन विक का ही बना बाउन विक लो कब बना था 285 रुपय का 14 जून 2021 को बना था यानि 3 जनवरी 22 को पीछे बुड़के देखते तो पहले सितंबर पहले आता है जून से देखो जून से सितंबर पहले आता है तो पहले आपको बाउन विक आई मिलता तो ये पिड़ा कर रखा है जहां तक ये मतलब इसका ये है कि ये अभी खरीदने के जून में नहीं है और देखो इसको यहां से कब यह खरीदने के टाइम में आया आप देखते रहेंगे कि बाउन वीक आई और यह लो डेट बदलती की वैसे मैं बदलता जा रहा हूं उसके बाउन वीक आई पर जाके फसते हैं फिर पूछते हैं कि सर 50,000 सेहर फला फला डिमका कंपनी इस बाउन पर लिए अब गिर के आदा हो गया तो करना क्या था पाट साला देखनी चीह थी पर लिखके निवेस करना चीह था तो इस तरह से हम लोग यह नहीं करते यहां दे देखते हैं तो बाउन वी का है पहले दिखता है यहां जाके इसको रेलो कलर से वाइट कलर में कर दिया यानि चार नॉबर 2022 को शेर जो है घ्रीन जोन में आ गया रेड जोन से अब इसके यह जो एक दिन पहले तीन नॉबर 2022 को बाउन वी की प्राइस था वो तीन सो पहनती सूर पांच पैसे था और तीन नॉबर 2021 की डेट थी जैकिन यहां इसने चार नॉबर को खुद नहीं घृप कि लो की देट यह 792 22 की दिखेगी यानि यह बाउन वीग लो पे आ गया यहां से तो बिल्कुल एकजेट यहां से यहां से यह फिल्टर उटा गुम गया है पीले निसान से अपने वाइट निसान सब्सक्राइब कर सकते हैं जहां पिछले पांट दिनों के प्राइस पे गिरता रहा तो यह गिरता रहा तो यह पर जाकर के इसको जो है यह जाके इसके नो सेर अपने अपकी बार में इसमें यह जा जोन में तो हे जाएंड लेट प्राइम की 4 November 2022 से प्रारम की पिसली बार आपने देखा था कि जब 42 भाग निवेश हुए थे तो हमने जन्वरी से ही DARS BOSTORY से प्रारम कर दी थी लेकिन इस बार हमने खरीदारी थोड़ी लेट प्रारम की 3 November 2022 को प्रारम की और DARS BOSTORY से खरीदारी करते गए तो इस बार भी हमें क्या हुआ कि पैसा इस बार भी ज्यादा ही लगा दस पार्ट में काम इस बार भी नहीं चला इस बार आप देखेंगे इस बार भी हमारे पिसली बार 42 पार्ट गए थे तो इस बार 32 पार्ट इस बार भी गए यहां सब जगे यह आप मिला के देख सकते है यहां ग्रीन जोन में चल रहा है लेकिन अमने का था न एक बार जो गिरने लगता है वो और जादा भी गिरने लगता है तो 32 पार्ट यहां भी गए आपको कि आपको यहां भी नहीं रखाए वह आगे वीडियों में समझाऊंगा आपको कि ऐसा क्यों हुआ एसी बात नहीं कि यहां आपको जो लोस हुआ लोस यहां भी नहीं हुआ यहां तक जाते हैं आपके 97,000 का निवेस हो गया तीन तीन अजार करके 32 पार्ट चलेगे प्रोफिट बुक आखिर हो गया यहां पर जाकर यहां जो इसका एवरेज प्राइस 319 रुपे बाउन पैसे बना और टार्गेट था तीन सोटी सब्सक्राइस यहां तीन सोटी सब्सक्राइस पैसे यहीं से आप देखोगे प्रोफिट बुक होने के अगले दिन से ही शेयर रेड जोन में आ गया कि इसमें आगे डार्स बॉक्स ठोड़ी प्रारम नहीं करना लेकिन यह तो ठीक है यह तो रेड जोन में आने के बाद जब तक आपको खरीदार ही है और आपका सिस्टम चालू रखना है जब तक आपकी डार्स बॉक्स ठोड़ी में चालू रखना है जब तक कि उसके अंदर प्रोफिट बुक नहीं हो जाए आगे आप देखोंगे अब तो यह बुल जोन में तो एक बार चालू की विदी को जब तक आगे चालू रखना है जब तक की प्रोफिट बुक नहीं हो जाता आगे जब तक बढ़ने का कुछ देर का समय इसका ऐसा नहीं कि यहीं आते ही आपने जो डार्स बॉक्स ठोड़ी बंद कर दी इस्टोप लॉस लगा दिया यहां सब लॉस प्रोफिट बुक करके बाहर निकलके ऐसा नहीं है एक बार रेट जोन में एंटर होने के बाद आपको नया निवेश शुरू नहीं करना नई डार्स बॉक्स ठोड़ी चालू नहीं करनी नई ऐसा ही पी चालू नहीं करनी लेकिन जो पहले से चली आ रही है उसको डिस्टिबिशन मिला डिस्टिबिशन भी आपको इसके अंदर भी 3,223 रुपे 23 पैसे का डिविडेंट भी बिला को मिला के 9,000 रुपे 24 पैसे का इसके अंदर आपको नेट प्रोफिट हुआ लेकिन यहां भी समझने वाली बात यह है कि 32 पार्ट का निवेश क्यों हुआ तो इसके लिए हमने एडवास डावर्स बोक्स थेवरी में उसका प्रियोग नहीं किया था ऐसा क्यों हुआ वह आगे मैं आपको बोर्ट पे समझाता हूं तो इस सीट में आपने क्या देखा कि यदि हमने ब्यूरश फिल्टर का ध्यान भी रखा तो भी हमें 32 बार ऑपको फिल्टर को कर रहे हो एतनी दी बार हम तो एक सेर खरीते तुर्ण दी 6 प्रशंट बढ़ जाता है हमारे भी होता है वहने पको क्राब से खराब एक्जामपल दिया क्योंकि ये जो होते हैं ये साल में चार बार डूडनेंट देते हैं और उपले तब क्या हुआ था खराब से खराब सीटेशन का एक्जामपर बता रहा हूँ, डिट इन वीट साल में चार बार डुटेंट देते हैं, इसलिए जैसी वे एक्स डुटेंट होते हैं, वह दो तिन परसेंट तो बैसी तूट जाते हैं, तो इसलिए उनमें 6% टारगेट आना भी बड़ा पुस्कि आजाता है, दस भाग की मिजूरत नहीं पड़ती, लेकिन इसमें देखो 32 भाग लगे फिर भी, और बिना ब्यूस फिलिटर के देखा तो ब्याइज भाग लगे थे, लेकिन हमारे पास तो कैपिटर दस भाग में ये लोट थी, तो ऐसा क्यों हुआ, एक गलती और की हैं, ये गलती और की, कि इसमें अंदर क्या होता है, कि जब GTT ओर मालो आपने बढ़ा, तो उससे अगले अपते सेर कहां तक गया, तीन सो ब्याइज सुर्पे पचास पैसे तक गया, यानि ये GTT ओर आपका ट्रिगर हो गया, आपके सेर आगे, और मतर ये पांच पैसे ही पैसे के पैसे ही एवरेजिंग हो गई, अगले अपते आपने फिर इसका इसका बढ़ दिया, इसका GTT ओर अगले अपते बढ़ दिया, तो अब ये गया 345 तक गया, तो सिर्फ 2.5 रुपई जादा है, तो फिर आपकी तीन एवरेजिंग हो गया, तीन सो ब्याइज प्राइस पे, एक 333.5 रुपई जाती है, तो इसको रोकने के लिए भी हमने समाधान के रूप में एक एडवास डार्वक्स जोरी का विसकार किया है, एडवास डार्वक्स जोरी का अलग से वीडियो भी मेरे चैनल पे उपलब्द है, जिनको आज के वीडियो में समझ में नहीं आए, वो बाद में जाके, या समझ में आ भी जाए तो भी जाके, उस एडवास डार्वस जोरी वारा वीडियो मेरा प्राणा जो बढ़ा है, उसको भी देख लेना, उसका लिंक भी मैं इस वीडियो की डेस्क्रिस्टन में प्रोवाइड करा दूँ, आ देखो, एक श्यार बच्चे की पैचान यही है, वो स्कूल में पढ़ता है, तो खाली दूसरी कलास की जो कोर्स है, वो ही नहीं करेगा, मास्टर साब ने कह दिया कि भाई, दूसरी कलास का कोर्स तो आपको पढ़ा ही रहे हैं, एक व्याकरण भी लेयाना, तो व्याकरण भी लाता है पूरा जो स्टेंडर मैंने आपको दस पार्ट बताए हैं, वो स्टेंडर क्रैटेरिय का पूरा पूरा निवेस होता, वो मैं भी आपको आगे समझा रहा हूँ, तो एड़मार्ट डार्वस बोक्स तरी में हम क्या करते हैं, जिस प्राइस पे हमारा ओडर टीगर होता है, जिस प्राइस पे हमारा ओडर, जी टीटी ओडर मालो आपने सो रुपया का बरार वो टीगर हो गया, तो अगला जी टीटी ओडर यदि इसके 2.75% की रेंज में होता है, या तो लास्ट ओडर से 2.75% जादा का आता है, ताकि मैंने आपको बताए ना कि आपने पिछला ओड अगला आ रहा है, तो इस प्रकार की सिती में हम उसको एवोइड करते हैं, कि अगला ओडर यदी 2.75% इससे कम होता है या जादा होता है, तो उसको एवोइड करते हैं, एक्जामपल के रुपे समझी आपको, कि ये 100 रुपय का आपने आखरी खरीदारी की थी, लास्ट खर ले, मैथमेटिस पढ़ ले, काम आएगी, अब सेर मार्केट में को मैथमेटिस आती ही नहीं, उनके लिए बता दू कि ऐसे अलग से निकालने ही जूरत नहीं है, कोई सेर का जिटी ओडर बढ़ते होता, अलग से मत निकालो कि उसका 2.75% इतना हुआ, इसमें जोड़े तो इतना आ गया, इसमें घटा है, तो इतना आ गया, सीधा फार्मुला नोट कर लो, जो नोट की कोपी में नोट कर लो बले, कि किसी भी प्राइस को एदी आप 1.0275 से गुणा कर देंगे, 1.0275 से एदी मल्टिपलाई कर देंगे, मालो आपने 100 रुपया का आखरी GTT ओडर लगाया, इसको एदी 1.0275 से मल्टिपलाई कर देंगे, तो सीधा 102 रुपया 75 पैसे, हायर रेंज आ जाएगी, इसकी हायर रेंज आ जाएगी कि अब 102 रुपया 75 पैसे तक का GTT ओडर एदी आता है तो नहीं लगाएंगे, 103 का आता है तो लगाएंगे, 104 का आता है तो लग लेकिन 102 रुपया 80 पैसे आएगा तो खरी देंगे, अब लोग पूछतेंगे 2.75% का क्या इसके पीछे क्या सिधानता है, क्या इसके पीछे लोजिक है, तो यह बाल सफेद की है, देखो आपको आपको बलैक दिखते हैं कहीं की सफेद है, बलैक तो इसलिए दिखते हैं कि दूण के निकाली है, आप इस अची दूण सकते हैं, आप दूण लेवें, तो सिधा इसको 1.0275 से मटिपलाई करेंगे, तो 2.75% बढ़ के आ जाएगा, और इस 100 रुपय को सिधा 0.9725 से मटिपलाई करेंगे, तो यह 2.75% गट के आ जाएगा, यह 100 रुपय के लिए नहीं यह किसी के लिए भी है, यह गुणां का आप नोट कर लेवें, यह गुणां का आप नोट कर लेवें, कि 1.0275 से मटिपलाई करेंगे, तो 2.75% बढ़ के आ जाएगा, और 0.9725 से मटिपलाई करेंगे, तो 2.75% गट के आ जाएगा, तो यह एक रेंज बन गई, कि इस प्रैक्टिकल मैंने पूरी मैनत की आपके लिए उस प्रैक्टिकल सीट को एक बार फिर से देखिये जिसके अंदर आपने एड़्वास डार्वस लगां करके इस बार सेट खरीदा तो क्या हुआ इस बार आप देखेंगे कि कैपिटल के पूरे दस पार्टी एकुरेट गए जो मैंने आपको पढ़ा है चलिए अब आपको प्रेटिकल बाग समझाते हैं यह जो सीट है इसका लिंक भी आपको वीडियो की डिस्क्रिशन मिल जाएगा आप निकाल के देख लेना इसको यह बाग तो मैं पीछे वीडियो में समझा चुका हूँ कि डारस बोक्स यह ने ब अब यह जब से जब से फिल्टर चाल वहा था जब से खरिप्र जोन में आया था तब से अधी हमने इसमें खरीदारी की होती तो पहली खरीदारी हमारी 340 रुपरण शतर पैसे पर टिकर होती यानि यह 345 तक इसने अगले दिन आई बढ़ाया था 14 नॉम्मर दो जार बाइ इस जो C7 आई ये 370 पैसे इसको देखो फार्मूला बार में दिख रहा है आपको 1.0275 से गुणा करेंगे तो इसका 2.75% उपर 2.75% इससे ज्यादा 340.70 पैसे से 2.75% जादा कितना आता है 353.14 पैसे तर तो अगला GTT यदि वांतक हुआ इससे यदि कम हुआ तो हम इसमें नहीं खरीदेंगे क्योंकि एक जैसे प्राइस पर हम खरीदा आई करने से बचना जाते हैं तो हम इसको आउइड करेंगे और या इससे उपर इन दोनों के बीच में इस रेंज में हुआ है यानि यह क्या है यह 2.75% उपर है यह 2.75% कम है इससे इसमें किस की गुणा की है जीरो पॉइंट नाइन सेंट टू फाइप की गुणा किया इस तीन सो तीन सो तीन सतर पैसे को यानि अगला जीटीटी ओडर यदि तीन सो तीस रुपए चोईस पैसे और तीन सो त्रेपन रुपए चोदा पैसे के बीच में वा तो हम इसमें खरीदारी नहीं करेंगे जैसे तीन सो पैसारी सुर्पए बंडा जीटीटी ओडर तो मिसको अवडर करेंगे और परेंगे नहीं आप बहुत सारे सेरों में एक सार्ट डार्वस चरी कीजिए जो जो सेर्ग्रीन जोन में सभी में आप डार्वस तरी कीजिए तो आप देख लिजिए कि यदि कोई श 353 रूपए 14 पैसे और 334 रूपए 24 पैसे के बीच में आता है तो यहां भी हम बाव नहीं बरेंगे लेकिन यहां जाके जीटीटी ओडर 354 रूपए था तो यह 354 पैसे उपर है तो यह उपर की रेंज में आता है तो हम बाव बर सकते हैं यहां हमने बढ़ा और यह परिंदरी किया उसका जो हम देखेंगे इस 304 पर जीटीटी ओडर का इसका 2.75 परशेंट उपर और 2.75 परशेंट कम यहांने 303 सट और 344 के बीच में जब तक जीटीटी ओडर रहेगा तब तक हम उसको अवेड करेंगे फिर ऐसे अवेड करते रहे हम और फिर यह यहां ज पर और 2.75 परशेंट नीचे तो देखो 307 पर भी सेर आगया आपके बाजने डिफ्रेंस पर रहें कम से कम एक जैसे प्राइस पर नहीं लें अभी दीचे की रहें दो सो ठान में रूपए दो सो ठान में रूपए के आसपास लेंगे अभी दो सो ठान में रूपए 90 पैसे तो यहाँ यह इस दो सो ठान में रूपए कम है तो इस बार हमने यहां author लगाया फिर यह 256 पैसे अगले अफ्तन इसको एडिट कर दिया यानि अगले अपति पिछले अप्ते का पांत दिन का प्राइस कम बनता है तो इडिट करके थोड़ा कम कर देंगे तो यहां ट्रीकल होके हमारे को शेर देखो बिलकुल बॉटम पे बिलकुल बॉटम पे यहां आप मेरी मैनत को धन्यवाज लिख सकते हैं आप देख सकते हैं इस तरह की सीटों को बनाने में कितनी मैनत लगी होगी कितना टाइम लगा होगा वह बिलकुल फरी में आपको मिल रहा है तो आप वीडियो को लाइक करके दन्यवाज दे सकते हैं कमेंट में दन्यवाज लिखके मुझे दन्यवाज दे सकते हैं कि दन्यवाज से मेरा खोन बढ़ता है और मुझ यहां पर आप देखेंगे यहां से ही रेड जौन चालू हो गया था गया जनवरी से लेकिन दस जनवरी को तो 312 रूपे चोटर पैसे तक ही गया था पर 11 जनवरी को यह सेर 322 रूपे पैसे तक गया यानि यहां हम प्रोफिट बूक कर सकते थे हमें 1882 रुपए 70 पैसे का प्रोफिट मिला वो साथ ही साथ हमें क्या मिला डिस्टिबूशन इसमें भी मिला जो सेर हमारे पास ओर्ड थे उनमें डिविडेंट मिला क्योंकि रिट इन्विट में डिविडेंट आपको मैंने का था कि साल में 4 बार मिलता है तो बारा सो ठाउन रुपए का में डिस्टिबूशन मिला 3,140 रुपए का में नेट प्रोफिट हुआ 31,000 के मैक्सिमिम निवेस पर आप केंगे तो 10 परसेंट ही हुआ कोई ज्यादा नहीं है अरे भाई 10 परसेंट नहीं है यह 31,000 तो मातर आपके जो आप देखो 15-20 दी नहीं रहे बीच में पैसा कम भी तुरा ना काफी दिनों तक यह बीच में आपके 22,000 कुछ मीनों तक और एक दो मीनों तक आपके और भी कम पैसा रहा तो कभी 9,000 रुपई रहे के 12,000 तो इसकी CAGR जो है वह आपके 20-22 परसें लिए में लिया था जो 400 रुपई से शेर गिरना स्टार्ट हुआ 244 रुपई तक 255 में 6 में तक घिरा खराब से खराब लिया बीच में अच्छे जांपल होंगे तो 3-4 बाग में पैसा लगाते ही पैसा आपका रोटेट हो जाएगा तो यह कुल मिला के आपको अच्छा ख बहुत कम मिल रहा है कम नहीं मिलना देखो यह रिट इंविट की बात थी जो साल में चार बार डिविडेंट देते हैं तो जो शेर है उनके अंदर आपको हो सकता है कि 3-4-5 पार्ट लगाएंगे दिया आप रेड डाइट और गीन लाइट जोन का ध्यान रखें 3-4-5 पार तो उसके अंदर 10 से ज्यादा भी लग सकते हैं लेकिन आपका पैसा कम नहीं पड़ेगा कम इसे नहीं पड़ेगा कि जिस शेर में 3-4 पार्टों में प्रोफिट बुकिंग हो गई उसका पैसा फिर से रोटेट हो गया आपको क्या करना है निप्टी 50 के निप्टी 100 के जो ग्रीन लाइट जौन में आते हैं उन सभी में इस वीदी का इस्तेमाल करना है एक सेर के लिए मानलों आप 30,000 रुपे लोट करते हो तो 8-10 सेरों में मिला कि आपको डारस बोक्स चुरी करनी है तो उससे आपका पैसा बहुत जल्दी जो रोटेट होगा आपको भी आगे ब आगों में आपको 6-6% प्रोफिट हर एक बांग में मिला तो इसलिए यह बहुत ही अच्छी वीदी है नए लोगों के लिए इस्तेमाल करने बहुत अच्छी वीदी उसको यह द्यान नहीं रखना पड़ता कि मार्केट अभी आर्ट टैम आई पे मार्केट गिरा हूँ ऐस पैसी बता दो ना है कि तो शेरों के नाम डाल देंगे पैसा उसमें अभी कौन से लें यह बताओ आप तो वीडियो देखा लेंगे आज कौन से लें तो उनके लिए हैं खास करके कि बाई साब आज आप ब्यूएच फिट्टर से निकाल लो निफ्टी 50 में कौन से से टाइम ही नहीं है पैसा कमाने के लिए टाइम आपके पास है आप ने निकाले होंगे आप ही बता दो तो उनके लिए अगली क्लास तीन में आने का इंजार करना पड़े का उनको उनको मैं ऐसी गूगल फाइनेंस सीट बनाना सिखाऊंगा अपके मैं फार्म लें दूगा आप खुद बढ़ाओंगे में साथ साथ ऐसी गूगल फाइनेंस सीट बनाना उनको सिखाऊंगा जो खुद स्कैन करेगी निफ्टी के पचास सेरों में कौन-कौन से बीएस फिल्टर को पूरा करते हैं वेरे वैसे बोटम आउट रंटिंग के वीडियो विडियों में भी को इस वीडियो का यूज करता है तो कलास तीन में हम आपको यह सिखाने वाले कि इसकी गूगल फाइनस सीट किस प्रकार बढ़ाएंगे जिसमें निफ्टी 50 में से कौन से से अभी बीएस फिल्टर को पूरा कर रहे हैं तो आपको नाम मेरे से पूछने की जूरुत नहीं और आपके ETF में कौन से ETF ऐसे हैं तो यह सब आपको अकलास तीन का विशह है कलास तीन के वीडियो का उसके लिए थोड़ा इंजार करना पड़ेगा तो वीडियो में आगे बन्डे से पहले एक बात और बतादू दुनिया में हैकर्स लोगों की कमी नहीं है लुटेरे लोगों की कमी नहीं है आपके साथ ठगी करने वाले जालसाथ लोगों की कमी नहीं है वो लोग क्या करते हैं कि YouTube से मेरी profile photo उठाएंगे और मेरे नाम से आप अपना जर्नल आईकू तो इंप्लिमेंट कीजिए या वो आपको कोई प्लान बेचेंगे कोई आपसे फीस लेके कुछ भी मांगे मैंने मेरे चैनल पर आपको अनेक बार साउधान किया है कि मेरे नाम से टेलीगराम पर अनेक फरजी चैनल लोग बना लेते हैं खाली मेर बड़े-बडे सेर के निवेसिकों की फोटो दिखा के बड़े-बड़े सेरों में जो एननालिस्ट होते हैं उनकी फोटो यू-टुटू से चोड़तें हैं और एड़टाजमेंट बनाके आपको बता देतें खेंगे हमारे साइट्फ पर आई हम आपको टिप देंगे अब कोई advertisement नहीं कराता मैं कभी भी किसी भी चीज की फीश नहीं लेता अब मुझे आपसे फीश ही लेनी होती पैसा ही लेना होता तो मैं आपको क्रिप्टो के तो जब तक आप लोग जागरुक नहीं होगे तब तक आपको ऐसी ठगी से कोई नहीं बचा सकता अभी आली में मेरे पास एक फोलोवर का email आया कि मेरे साथ ऐसी ठगी क्यों की उसने लिखा कि आपने दो बार अपने खाते मेरे से पैसे ट्रांसपर करवा लिए आपने का था कि वो पैसे तो उन्हों ट्रांसपर किया तो किसी कलावंती मिना के खाते में किये तो मेरा नाम तो मिला लेते हैं कम से कम और दूसरा यह सोचते कि मैंने कभी क्रिप्टटो केंसी में trading करना सिखाए तो मैं ऐसे पैसे क्यों मांगूंगा तो उस दिन रात को मुझे खाना भ व्यक्ति मेरी फोटो लगा के आपसे पैसे मांगता है या किसी advertisement में मेरी फोटो दिखती है आप तुरूंत उसको report कीजिए उसको अठवाईए उस जगे से उस company को report कीजिए कि यह fake advertisement है fake channel है जो कि मैं कभी भी आपसे पैसा नहीं मांगूंगा तो आपने अप कर ली है मैं अपने followers को वली की शुब कामने देता हूं और आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं यदि आपने सबस्क्राइब कर ली है तो आप अच्छे जीवन की तरफ अपने कदम बढ़ा दी है समझो कि आपका बाग्योद्य हो गया है तो आप सब का बहुत बहुत दन्यवाद नमस्कार शेयर बजार में निवेश बजार के जोकिम के अदिन है यद्पी मैं महेश चंदरक्वसिक सेवी से पंजीकर रिशर्च चैनल इस्टू तथा मेरी तरफ से बेस्ट जानकारी प्रवाइट कराने का पुरा प्रयाथ करता हूं तर से मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग या निवेश का सिस्टम सो प्रतिशत परफेक्ट नहीं होता अता इस वीडियो में दिखाईगी जानकारी से आपक स्वेब वेख से करें मैं इस वीडियो का निवाता किसी भी नुक्तान के लिए उत्रदाई नहीं रहूँगा दन्मेबात